आज की कहानी है एक छोटी सी लोग का था चतुराई एक गरीब आदमी था एक दिन गा राजा के पास गया और बोला महराज मैं आपसे करज मागने आया हूँ किरपकर आप मुझे 5000 रुपे दे मैं 5000 के अंदर आपके रुपे वापिस कर दूँगा राजा ने उसकी बात पर व वेक्ति नहीं मिला जब भी राजा वहां जाता बहाना बना कर उसे वापिस भेज दिया जाता एक दिन फिर राजा उस वेक्ति के घर गया वहां और कोई तो नहीं दिखा एक छोटी सी लड़की बैठी थी राजा ने उसी से पूछा तुमारे पिता जी कहा है लड़की बो पूछता है तुमारी मा कहा है लड़की बोली मा एक से दो करने गई है राजा उसके इन अजूल फुजूल जबाब से खीज गया वह गुस्से में पूछता है और तुम यहां बैठी क्या कर रही हो लड़की हस कर बोली मैं घर बैठी संसार देख रही हूं राजा समझ गय कि लड़की उसकी किसी भी बात का सीधा जवाब नहीं देगी इसलिए उसे अब उससे इन बातों का मतलब जानने के लिए प्यार से बत्याना पड़ेगा राजा ने चहरे पर प्यार से मुस्कान लाकर पूछा बेटी तुमने जो अब यभी मेरे सवालों के जवाब दिये उनका मतलब क्या है मैं तुम्हारी एक भी बात का मतलब नहीं समझ सका तुम मुझे सीधे सीधे उनका मतलब समझाओ लड़की ने भी मुस्करा कर पूछा अगर मैं सभी बातों का मतलब समझा दू तो आप मुझे क्या देंगे राजा के मन में सारी बातों को जानने की ति सारी बातों का आर्थ समझा दो लड़की बोली महराज आज मैं आपको सारी बातों का आर्थ नहीं समझा सकती किर्पेगर आप कल आए कल मैं जुरूर बता दूंगी राजा अगले दिन फिर उस वेक्ति के घर गया आज वहां सभी लोग मजूद थे वह आदमी उसकी पतनी ब माफ कर दूंगा लड़की बोली सबसे पहले मैंने यह कहा था कि पिता जी स्वर्ग का पानी रोकने गये हैं इसका मतलब था कि वर्षा हो रही थी और हमारे घर की चट से पानी टपक रहा था पिता जी पानी को रोकने के लिए चट को ठीक कर रहे थे यानि वर्षा का पान की जगड़ा करने गए है इसका मतलब था कि वह रेंगनी के काटे को काटेगा तो उसके श्रीर में जहां-तहां काटा गड़ ही जाएगा यानि जगड़ा नहीं करने पर जगड़ा होगा और श्रीर पर खुरोच है आएंगी राजा उसकी उसने उत्सुक्ता के साथ पूछा तीसरी और चोथी बात का क्या मतलब है बेटी। लड़की बोली महराच तीसरी बात मैंने यह कही थी कि मा एक से दो करने गई है। इसका मतलब था कि मा हर हर दाल को पीसने यानि उसे एक का दो करने गई है। अगर साबुद दाल को पीसा जाए तो एक दाने का दो भाग हो जाता है यानि यही था एक का दो करना रही चोथी बात तो उस समय मैं चावल बना रही थी और उसमें से एक चावल निकाल कर देख रही थी कि चावल पूरी तरह से पका है की नहीं इसका मतलब है कि मैं एक चावल देखकर ही जान जाती हूँ कि पूरा चावल पका है कि नहीं अर्थात चावल के संसार को मैं घर बैटी देख रही थी यह कहकर लड़की चुप हो गई राजा सारी बातों का अर्थ जान चुका था उसे लड़की की बुद्धिमानी बरी बातों ने आश्रे में डाल दिया था फिर राजा ने कहा बेटी तुम तो बहुत चतुर हो पर एक बास समझ में नहीं आई कि यह सारी बाते तो तुम मुझे कल भी बता सकती थी फिर तुम फिर घर में कल कोई नहीं था, अगर मैं इनको बताती कि आपने कर्ज माफ कर दिया है, तो ये मेरी बातों का विश्वास नहीं करते। आज स्वें आपके मूझ से सुनकर कि आपने कर्ज माफ कर दिया है जहां इने इनका विश्वास हो जाएगा वहीं खुशी भी होगी राजा लड़की की बास सुनकर बहुती परसन हुआ उसने अपने गले से मोतियों की माला निकाल उसे देते हुए कहा बेटी यह लो अपनी चतुराई का पुरस्कार तुम्हारी पिता जिगकर्श तुम्हें माफ कर ही चुका हूँ अब तुम्हें या तुम्हारे घरवालों को मुझसे बहाना नहीं बनाना पड़ेगा अब तुम लोग निश्चिन्थों कर रहो अगर फिर भी कभी किसी चीज की जुरत हो तो बेजिज़क होकर मुझसे कह इत्ता कहकर राजा लड़की को आशिरवात देकर चला गया लड़की के परिवार वालों ने उसे खुशी से गले लगा लिया दोस्तों आपको कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जुरूर बताईए मिलेंगे एक नई कहानी के साथ कहानी सुनने के लिए धन्यवाद